नमस्कार अदाप सस्रिकाल दोस्तों बिग बॉस सीजन 17 के खर के अंदर अब कमिंग एपिसोड में आने वाला है दोस्तों सबसे बड़ा ट्विस्ट जे हाँ इस ट्विस्ट की वज़े से अंकिता लोखंडे ने विक्की जैन से रिष्टा जो है पूरी तरह से तोड़ दिय जी हाँ अब ये ट्विस्ट क्या है आई आप सभी दर्शकों को बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में आपको बताना चाहते हैं बिग बॉस सीजन 17 के घर के अंदर बिग बॉस के मेकस ने सभी कंटेस्टेंट्स को यहाँ पर बुलाया बैठाया सोफे पर बैठाया और ब बहुत बड़ा तबदील होने वाला है बहुत बड़ा तबादला होने वाला है अब सारे के सारे घरवले एक एक करके यहाँ पर दिल मकान में से विकी जैन को हटा कर यहाँ पर भेज देंगे आपको बताना चाहते हैं दोस्तों दम मकान में जी हाँ दम मकान में बेज दें और पिक बास के मेकर्स भी उस पर सहमती जताते वे नजर आएंगे अब अंकिता और विक्की एक दूसरे से अलग हो गए हैं जो की दिल मकान में पहले एक दूसरे के साथ थे इसके बाद आपको देखने को मिलेगा अंकिता लोखंडे का हाल काफी बुरा हो जाएगा अपने पती के बीना तो वहीं विक्की जैन जो है मादम मकान में जाकर सना अरुन तहल का भाई के साथ मिलकर ठहाके लगाते वे नजर आएंगे और कहते वे ये नजर आएंगे कि मैं अपनी वाईद से अलग होकर बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर खोश हूँ बहुत जादा जो है मैं यहाँ पर हैपी हूँ क्यूंकि अंकीता जो है हमारा मतलब अंकीता जो है हमेशा मुझे पकाते रहती है और हमेशा जो है उसे प्यार करना पड़ता है ये बात जो है वो कहते हैं विकी जैन और विकी जैन ये सारी की सारी बाते ना सिर्फ कहते हैं ब इस पर तीरी लगा देते हैं अंकिता लोखंडे को बता देते हैं विक्की जैन का असली चहरा जो है बता देते हैं अंकिता लोखंडे को और अंकिता लोखंडे अब ये बात जाती है कि विक्की जैन उसके बिना जश्न मना रहे दम मकान में ये बात जानकर वो नराज हो जात करती है विक्की जैन को लेकर और कहती हैं कि विक्की तू इस तरीके का निकलेगा मुझे expectation नहीं था मैं तेरे लिए दिल मकाम में मरे जा रही हूँ और तू वहाँ जाकर जश्ण मना रहा है तुने मेरा use किया है तूने मेरा इस्तेमाल किया है विक्की और मुझे ऐसा लगता है कि तुने मुझसे शादी भी इसले की थी क्योंकि मैं बहुत जादा पॉपलर थी ना सिर मैं पॉपलर थी बलकि इंड़स्टी में मेरा काफी अच्छा नाम था इसले तुमने मुझसे शादी किया है और यहां पर मेरे को सिर्फ सिर्फ असली प्यार जो है सुशान से ही मिला तुम से मुझे प्यार असली तो कभी मुझे मिला ही नहीं है हमेशा जो है तुम मुझे डॉमिनेट करते हो ये बात जो है वो कहती है विक्की से और विक्की से ये कहते हुए यहाँ पर नजर आती है अंकिता लोखंडे और ना सिर्फ अंकिता लोखंडे के सारी के सारी बाते कहती है बलकि विक्की जैन जो है यहाँ पर समझाने के कोशिश करते हैं कि मैं वहाँ पर फन कर रहा था तोड़ा वक्त फन कर रहा था तुमारे भी ना तो इसमें गलत क्या है और वहां भी डॉमिनेशन करती है लेकिन यहां पर अंकिता लोखंडे जो है विकी जैन के सामने डटकर खड़ी रहती है आवाज उठाती है और यहां पर ना सिर्फ आवाज उठाती है बलकि आपको बताना चाहते हैं दोस्तों यहां पर उनसे अलग ह होने का फैसला करती है अंकिता लोखंडे तो यह चीजें आपको अपकमिंग एपिसोड में देखने को मिले का दोस्तों इस सब्सक्राइब आप कर ले